हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Exam Gurooji चैनल की daily current affairs के वीडियो में। आज 14 अक्टूबर 2020 है और आज की वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना मत भूलिएगा। ये पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल से मिल जाएगी, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। उसके अलावा ये पीडीएफ आप Exam Gurooji की लर्निंग ऐप से डाउनलोड कर पाएंगे और ये ऐप आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको daily current affairs के साथ में और भी बहुत सारी चीज़ें फ्री में उपलब्ध हैं, तो आज ही डाउनलोड कर लीजिए Exam Gurooji ऐप। ये हमारी मध्य प्रदेश जेल प्रहरी 2020 के लिए टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। 249 में टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी। उसके अलावा एमपीपीएससी के लिए टेस्ट अवेलेबल है। एमपीपीएससी के लिए प्रिंटेड नोट्स हिंदी और इंग्लिश माध्यम में और फुल कोर्स अवेलेबल है एमपीएसआई एमपीपीएससी के लिए। अधिक जानकारी के लिए इन नंबर्स पर व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं। और बहुत जल्द आपके लिए एमपीएसआई के लिए प्रिंटेड नोट्स उपलब्ध होने वाले हैं, तो किन-किन को प्रिंटेड नोट्स चाहिए हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बात करेंगे थॉट ऑफ the day की, जो आज का हमारा मोटिवेशनल पावरफुल थॉट है कि हमेशा प्रयास करते रहो। प्रयास एक ऐसी चीज़ है जो आप लाइफ में जितना करेंगे तो एक ना एक दिन आपको या तो सफलता मिलेगी या अनुभव मिलेगा। और यकीन मानिएगा, सफलता मिले या अनुभव, दोनों ही बड़े इंपॉर्टेंट चीज़ हैं। एक बार एक सफल व्यक्ति से पूछा गया था कि आप इतने सफल फैसले कैसे ले लेते हैं, तो उन्होंने कहा है कि मैं अपने अनुभव से सफल फैस-, फैसले लेता हूं। तो फिर उनसे पूछा गया कि अनुभव कैसे मिला, तो मेरे गलत फैसलों से अनुभव मिला है। तो सफलता मिले या अनुभव, दोनों ही बड़े इंपॉर्टेंट है और दोनों ही आपको सफलता की तरफ ले जाते हैं। तो इसी थॉट के साथ आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्विक रिवीजन की कल के पढ़े गए current affairs के प्रश्नों का। पहला प्रश्न कि प्रधानमंत्री ने किसकी जयंती पर उनके सम्मान में 100 रुपये का स्मारक सिक्का जारी किया है, तो ये राजमाता विजयराजे सिंधिया हैं। दूसरा प्रश्न, वर्ल्ड आर्थराइटिस डे कब मनाया जाता है, तो ये 12 अक्टूबर को। तीसरा प्रश्न है कि किसे अर्थव्यवस्था का नोबेल पुरस्कार 2020 प्रदान किया जाएगा, तो ये पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन हैं। चौथा प्रश्न है कि एवा मोटो एक दिन के लिए किस देश की प्रधानमंत्री बनी है, तो ये फिनलैंड की प्रधानमंत्री बनी। पांचवा प्रश्न कि भारत ने किस देश की सबसे बड़ी कनेक्टिविटी परियोजना के लिए 2900 करोड़ रुपए के कर्ज देने के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं और भारत ने ये कर्ज मालदीव को दिया है। वहीं छठवां प्रश्न है कि भारत और एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य के लिए 30 करोड़ अमेरिकी डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, तो ये राजस्थान के लिए किए गए हैं। सातवां प्रश्न कि किस देश ने हाइपरसोनिक एंटीशिप क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है और ये रूस ने किया है। आठवां प्रश्न कि किस प्रदेश की कैबिनेट ने ट्री ट्रांसप्लांटेशन पॉलिसी को मंजूरी दी है, ये दिल्ली कैबिनेट ने मंजूरी दी है। और नौवां प्रश्न है कि पर्यावरण प्रदूषण प्राधिकरण ने केंद्र राज्य सरकारों को किस राज्य सरकार को ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान के तहत वायु प्रदूषण नियंत्रण उपायों को लागू करने का निर्देश दिया है, तो ये पंजाब, दिल्ली, हरियाणा और राजस्थान की सरकारें हैं। और दसवां प्रश्न है कि किसने ईफेल ग्रैंड प्रिक्स 2020 की प्रतियोगिता जीती है, तो ये लुइस हैमिल्टन ने जीती है।
ये थे हमारे कल के पढ़े गए करंट अफेयर के प्रश्नों का क्विक रिवीजन। आगे बढ़ेंगे, आज के प्रश्नों की बात करेंगे और आज के करंट अफेयर का पहला प्रश्न है। और प्रश्न में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा कि वीडियो को जितना अधिक शेयर कर सकते हैं प्लीज़ शेयर करें, मुझे आपके सपोर्ट की बहुत आवश्यकता है। चलिए पहले प्रश्न की तरफ बढ़ जाता है। पहला प्रश्न है कि स्कूलों में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए किसने जीसीआई इंडिया के साथ समझौता किया है और ये समझौता किया गया है अटल इनोवेशन नवो नवोन्मेष मिशन यानी कि अटल इनोवेशन मिशन के द्वारा, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो नीति आयोग ने स्टार्ट किया है अटल इनोवेशन मिशन, जिसको एम कहा जाता है, और इसने जीसीआई इंडिया के साथ स्कूलों में नवोन्मेष को बढ़ावा देने के लिए यानी इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए एक समझौता किया है। और इसके तहत जो स्कूलों के अंदर अटल टिंकरिंग लैब बनाई गई है, उन स्कूलों में सफल और इनोवेटिव जो कार्यबल है उसको इसमें तैयार किया जाएगा। और समझौते के तहत जो जीसीआई है वो बेंगलुरु, चेन्नई, हैदराबाद और मुंबई में छात्रों को प्रशिक्षित करने के लिए सौ स्कूलों को गोद लेने का काम करेगा। बात नीति आयोग की करते हैं तो इसकी स्थापना हुई थी एक जनवरी 2015 को। योजना आयोग था पहले एक्चुअल में, उसके स्थान पर नीति आयोग बनाया गया था और राजीव कुमार वर्तमान में इसके उपाध्यक्ष हैं और अमिताभ कांत इसके सीईओ हैं। आगे बढ़ेंगे, दूसरे प्रश्न की बात करेंगे कि राष्ट्रीय डाक टिकट संग्रह दिवस, याद रखिए डाक दिवस नहीं, डाक टिकट संग्रह दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है तेरह अक्टूबर को, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल लिख लीजिए क्या है। तो हर साल तेरह अक्टूबर को देश भर के अंदर राष्ट्रीय डाक टिकट संग्रह दिवस मनाया जाता है और डाक टिकट और डाक इतिहास जो है उसके अध्ययन के लिए डाक टिकटों का संग्रह किया जाता है ताकि डाकों का अध्ययन किया जा सके, राइट। ये दिवस डाक टिकट संग्रह और डाक टिकटों और डाक संबंधी जो अन्य उत्पाद हैं उनके बारे में अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। बात करें पिछले करंट अफेयर की, तो पिछले करंट अफेयर में मैंने आपको बताया था कि 10 अक्टूबर को बताया था मैंने आपको कि विश्व डाक दिवस जो है हर साल 9 अक्टूबर को मनाया जाता है और इसी के साथ जो भारत का डाक विभाग है इसने राष्ट्रीय डाक सप्ताह मनाने की शुरुआत की है। बढ़ेंगे अब तीसरे प्रश्न की तरफ। तीसरा प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस जो मनाया जाता है वो तेरह अक्टूबर को मनाया जाता है, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो संयुक्त राष्ट्र के द्वारा हर साल तेरह अक्टूबर को विश्व स्तर पर international day for disaster reduction यानी कि अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया जाता है। और इस बार का जो अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया जा रहा है उसकी थीम है समग्र शासन, यानी कि इट्स ऑल अबाउट गवर्नेंस. संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 1989 में यानी कि उन्नीस सौ नवासी में अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाने की शुरुआत की थी। बात करेंगे चौथे प्रश्न की कि आईएमएफ ने चालू वित्त वर्ष में भारत की आर्थिक वृद्धि दर में कितने प्रतिशत की गिरावट का अनुमान लगाया है? तो आईएमएफ की रिपोर्ट आई है और उसमें अनुमान लगाया गया है कि चालू वित्त वर्ष में भारत की जो जीडीपी, जो भारत की आर्थिक वृद्धि दर है उसमें दस दशमलव तीन प्रतिशत की गिरावट रहेगी।
यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो भारतीय अर्थव्यवस्था में 10.3 प्रतिशत के संकुचन का अनुमान आईएमएफ ने लगाया है और आईएमएफ ने 2021 में भारतीय अर्थव्यवस्था में संभवतः यानी कि 8.8 प्रतिशत की वृद्धि का भी अनुमान लगाया है कि इसमें 8.8 प्रतिशत की दो हज़ार बीस, इक्कीस बीस जो अगला वित्तीय वर्ष होगा उसमें इतनी वृद्धि रहेगी। आईएमएफ के अनुसार 2020 में जो वैश्विक अर्थव्यवस्था है उसमें 4.4 प्रतिशत की गिरावट आ सकती है और 2021 में इसमें 5.2 प्रतिशत की बढ़ोतरी हो सकती है, ये आप याद रखेंगे। अभी चाइना एकमात्र देश है जिसमें जो वृद्धि हो रही है वो सकारात्मक हो रही है, यानी एक दशमलव दो फीसदी की वृद्धि है, लेकिन 2021 में फिर से भारत आठ दशमलव आठ प्रतिशत की वृद्धि के साथ दुनिया का सबसे तेजी से ग्रोथ करने वाला देश होगा आईएमएफ के अनुसार, जबकि उस समय चाइना की ग्रोथ रेट रहेगी आठ दशमलव दो प्रतिशत, ये आईएमएफ का अनुमान है। बात करें आईएमएफ की तो इसकी स्थापना हुई थी 27 दिसंबर 1945 को, जिसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है। सदस्य देशों की बात करें तो 189 देश इसके सदस्य हैं। एमडी इसकी क्रिस्टीना जॉर्जीवा हैं और मुख्य अर्थशास्त्री गीता गोपीनाथ हैं। बात पिछले करंट अफेयर की, जो दूसरी और संस्थाओं ने भारत की जीडीपी में जो वृद्धि दर में अनुमान लगाया है कम होने का, तो विश्व बैंक ने जो चालू वित्त वर्ष है उसमें 9.6 प्रतिशत की गिरावट का अनुमान लगाया। मूडीज़ ने 11.5 प्रतिशत की गिरावट का अनुमान लगाया। फिच ने 10.5 प्रतिशत की गिरावट का अनुमान लगाया। वहीं क्रिसिल ने 9 प्रतिशत की गिरावट और इंडिया रेटिंग्स ने 11.8 प्रतिशत की गिरावट का अनुमान लगाया है। बात पांचवें प्रश्न की करेंगे कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने मांग को, यानी बाजार के अंदर मांग बढ़े, इसको बढ़ावा देने के लिए कितने रुपए की बड़ी योजनाओं की घोषणा की है? तो तिहत्तर हजार करोड़ रुपए की योजनाओं की घोषणा की है, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल लिख लीजिए क्या है। तो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण और ये इन्होंने देश में मांग को बढ़ावा देने के लिए, ताकि मांग बढ़े उसके साथ रोजगार बढ़े, आपूर्ति बढ़े तो रोजगार बढ़ेंगे, तो इसी के लिए तिहत्तर सेवेंटी थ्री, तिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए की बड़ी योजनाओं की घोषणा की है। और इन नए प्रस्तावों का उद्देश्य है कि एल टी सी वाउचर और फेस्टिवल एडवांस कर्मचारियों को दिया जाए ताकि मांग बढ़े, वो खरीदारी करें ज़्यादा से ज़्यादा। इसके तहत केंद्रीय कर्मचारियों को दस हज़ार रुपये का अग्रिम दिया जाएगा, यानी दस हज़ार रुपये उनको सैलरी में पहले ही दे दिया जाएगा और वो दस हज़ार रुपये बाद में जो है उसको हर महीने की सैलरी के साथ दस महीनों में पटा सकेंगे, वापस दे सकेंगे। तो ये आप याद रखेंगे। बात छठवें प्रश्न की होगी कि किस देश के प्रिंस विलियम और प्रकृतिवादी डेविड एटनबरो ने अर्थ शॉट प्राइज शुरू करने की घोषणा की है और इसको शुरू करने की घोषणा की है ब्रिटेन के प्रिंस, और दोनों ही ये ब्रिटेन के हैं। सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल लिख लीजिए क्या है। तो ब्रिटेन के प्रिंस विलियम्स और प्रकृतिवादी डेविड एटनबरो, ये आप याद रखेंगे, ये प्रिंस विलियम्स हैं और ये एटनबरो हैं। तो इनके प्रकृति की रक्षा और पुनर्स्थापना को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से अर्थ शॉर्ट प्राइज शुरू करने की घोषणा की है और पहली पांच अर्थ शॉर्ट प्राइज जो हैं वो प्रकृति की रक्षा और पुनर्स्थापना, स्वच्छ हवा, महासागरों को पुनर्जीवित करना, कचरे में कमी और जलवायु परिवर्तन, ये पांच कैटेगरीज हैं, इन कैटेगरीज में दिए जाएंगे। और अगले 10 वर्षों तक हर साल एक मिलियन पाउंड, करीब एक दशमलव पाँच, एक दशमलव तीन मिलियन डॉलर के पांच पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। उनका लक्ष्य है कि दुनिया में 2030 तक सबसे बड़ी पर्यावरणीय समस्याओं को कम से कम पचास फीसदी उनका पचास समस्याओं का समाधान करना। बात ब्रिटेन की करते हैं। यहाँ की राजधानी लंदन है, प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन है और मुद्रा यहाँ की पाउंड स्टर्लिंग है। मैप में मैं आपको ब्रिटेन लिए जाऊँ उससे पहले मैं आपको बता दूं कि प्रतिष्ठित जो इस बार का गांधी शांति पुरस्कार 2019 है वो इन्हीं सर डेविड एटनबरो को दिया गया है। तो ये आप याद रखेंगे कि ये ही डेविड एटनबरो हैं जो मैंने आपको 8 सितंबर के करंट अफेयर में इसके बारे में आपको बताया था। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र और ब्रिटेन जो है वो 12 दिसंबर को वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन को संयुक्त रूप से आयोजित करेंगे। अब मैप में मैं आपको ब्रिटेन लिए चलता हूं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये हमारा भारत है और हमारे भारत से अगर आपको ब्रिटेन जाना है तो मूव करना पड़ेगा आपको थोड़ा सा पश्चिम की तरफ। पश्चिम में आप जाएंगे, ये उत्तर पश्चिम है एक्चुअल में, यहाँ पर यूरोप देखेंगे। ये यूरोप में ये जो देश आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर ये वाला देश, ये ग्रेट ब्रिटेन है जिसको यूनाइटेड किंगडम कहा जाता है। एक्चुअल में यूनाइटेड किंगडम में चार देशों का ये समूह है। कौन-कौन से चार देश हैं? तो ऊपर की तरफ देखेंगे तो स्कॉटलैंड है, ये पहला देश। इस तरफ देखेंगे तो यहाँ पर ये इंग्लैंड है, यहाँ पर ये छोटा सा हिस्सा वेल्स कहा जाता है और ये उत्तरी आयरलैंड है। ये चारों देश एक साथ मिलकर यूनाइटेड किंगडम कहलाते हैं। इनकी राजधानी देखेंगे तो यहाँ पर लंदन स्थित है। अब इसके आसपास कौन-कौन से देश हैं तो नीचे की तरफ देखेंगे तो फ्रांस है और फ्रांस और ब्रिटेन के बीच में ही इंग्लिश चैनल है। इसके अलावा देखेंगे तो इस तरफ ये आयरलैंड है, राइट, ये आप याद रखेंगे। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपके सामने सातवां है कि भारत को ऑक्सफैम इंटरनेशनल द्वारा जारी सी आर आई इंडेक्स में कौन सा स्थान मिला है? तो इसमें भारत को एक सौ उनतीसवां स्थान मिला है, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। अब ये क्या है सी आर आई इंडेक्स, इसके बारे में जान लेते हैं। तो भारत को वर्ष 2020 के लिए कमिटमेंट टू रिड्यूसिंग इनइक्वालिटी, यानी जो इनइक्वालिटी है इसको कम करने का जो इंडेक्स है, यानी असमानता को घटाने के लिए जो प्रतिबद्धता सूचकांक है, इसमें एक सौ अट्ठावन देशों में एक सौ उनतीसवें स्थान पर रखा गया है। और इस सूचकांक में नॉर्वे जो है, जो कि एक यूरोपियन कंट्री है, ये पहले स्थान पर है और एक सौ अट्ठावनवां देश जो लास्ट है वो दक्षिणी सूडान है। तो ये आप याद रखेंगे। सूचकांक के अनुसार भारत जो है महामारी के दौरान असमानता से निपटने में दुनिया में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले देशों में शामिल है। बात पिछले करंट अफेयर के और दूसरे सूचकांकों की करें तो ग्लोबल इकोनॉमी फ्रीडम इंडेक्स में भारत 105वें स्थान पर है। Digital quality of life index 2020 में भारत सत्तावनवें स्थान पर है। विश्व जोखिम सूचकांक 2020 इसमें भारत एक सौ इक्यासी देशों में 89 स्थान पर है और विश्व बैंक के मानव पूंजी सूचकांक में भारत 116वें स्थान पर है। इसके अलावा वैश्विक नवाचार सूचकांक में भारत पहली बार 48 नंबर यानी टॉप 50 में शामिल हुआ है, तो 48वें नंबर पर भारत है।
बात आठवें प्रश्न की करेंगे कि पूरी तरह से डिजिटल हाईटेक क्लासरूम वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है और ऐसा करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है केरल, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो केरल देश का ऐसा पहला राज्य बन गया है जिसके सभी स्कूलों की कक्षाएं उन्नत तकनीक यानी हाई टेक्नोलॉजी से लैस हो चुकी हैं। जो Kerala infrastructure and technology for education KITE है उसके द्वारा Kerala infrastructure investment fund board इसकी वित्तीय सहायता से उच्च तकनीकी कक्षा परियोजना को लागू किया गया था और इन कक्षाओं को हाईटेक बनाने के लिए सांसद निधि, विधायक निधि, स्थानीय स्व सरकारी संस्थानों के फंड का भी उपयोग किया गया है। बात करें केरल की तो यहाँ की राजधानी तिरुवनंतपुरम है, मुख्यमंत्री पी विजयन है और राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान है। पिछले करंट अफेयर की बात करें जिसमें मैंने केरल के बारे में हमने पढ़ा था कि केरल के पलक्कड़ जिले में राज्य का पहला और देश का बीसवां मेगा फूड पार्क स्थापित किया गया है। इसके अलावा केरल टूरिज्म ने पीएटीए ग्रैंड अवार्ड 2020 जीता है। केरल ने एनसीडी की रोकथाम और नियंत्रण के लिए यूएनआईएटीएफ पुरस्कार 2020 जीता है और केरल एक बार फिर से छियानवे प्रतिशत से ज़्यादा साक्षरता के साथ देश का सबसे साक्षर राज्य बन गया है। बात नवे प्रश्न की करेंगे कि किस प्रदेश की सरकार ने बैटरी चालित वाहनों को रोड टैक्स से छूट दी है और ये दी गई है दिल्ली की सरकार के द्वारा, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो दिल्ली की सरकार ने अपनी नई इलेक्ट्रॉनिक वाहन नीति के तहत बैटरी चलित जो वाहन है उनको रोड टैक्स से छूट दी है और दिल्ली सरकार के ये कदम जो है इससे राजधानी के अंदर इलेक्ट्रिक कार, इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहन और तीन पहिया वाहन चलाना और सस्ता हो जाएगा। इसके अलावा रजिस्ट्रेशन में भी छूट की व्यवस्था इसमें की गई है। इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा मिलने से दिल्ली में वायु प्रदूषण की जो समस्या है उसको कमी करने में मदद मिलेगी। बात दिल्ली की करते हैं, यहाँ के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं, उपराज्यपाल अनिल बैजल हैं। अब दसवें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे कि टी ट्वेंटी क्रिकेट में दस हज़ार रन बनाने वाले एशिया के पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं और ये बने हैं शोएब मलिक, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो पाकिस्तान के पूर्व कप्तान और अनुभवी बल्लेबाज शोएब मलिक, ये टी ट्वेंटी क्रिकेट में इन्होंने इतिहास रचा है और ये इस प्रारूप में दस हज़ार रन बनाने वाले पहले एशिया के खिलाड़ी बन गए हैं। अभी तक अगर बात करें तो ये दुनिया के तीसरे ऐसे और एशिया के पहले बल्लेबाज बने हैं जिन्होंने दस हज़ार रन का आंकड़ा पार किया है। अब दुनिया के दो पहले बल्लेबाज कौन हैं? एक हैं क्रिस गेल और दूसरे हैं किरेन पोलार्ड, जिन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट में दस हज़ार रन बनाए हैं। ये था आज का हमारा करंट अफेयर। अब बात करेंगे कल के सवाल की। कल मैंने आपसे प्रश्न पूछा था कि प्रधानमंत्री ने किसे प्रदेश के, किस प्रदेश के रोहतांग में अटल सुरंग को राष्ट्र को समर्पित किया है और ये जो अटल सुरंग है ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। आप में से बहुत सारे लोगों ने इस प्रश्न का सही उत्तर दिया। अब आज के प्रश्न का सही उत्तर देना मत भूलिएगा। आज का हमारा प्रश्न है कि ब्रिक्स सम्मेलन 17 नवंबर को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किस देश में होगा, तो इनमें से किस देश के द्वारा इसकी मेजबानी की जाएगी, कमेंट में जरूर बताइएगा। ये वीडियो कैसा लगा बताना मत भूलिएगा। आज की बात करेंगे यहीं समाप्त। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।